मुक्यमंत्री विश्मदेव साय ने चत्यसगड में दो नई रेल लाइन परियोजनाओं के अंतिम सर्वे और डिपी आर निर्माण की स्विक्रिती मिलने पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के प्रती अभार प्रगड किया है मुक्यमंत्री ने कहा कि इसे चत्यसगड का रेल इंफ्रास्ट्रक्चर और अधिक मजबूत होगा बता दे कि रेल मंत्राले की द्वारा चत्यसगड में दक्षिन पूर्वमध्य रेलवे के अंतरगत 16 करोड 75 लाग रुपई की लागत से कूल 670 किलोमेटर लंबी दो नई रेल लाइन परियोजनाओ के अंतिम सर्वे और डिपी आर निर्मान की स्विक्रिती दी गई है मुक्यमंत्री ने कहा कि इन दो रेल लाइन परियोजनाओस में से गड़ चिरॉली से बीजापूर होते हुए बचली तक 490 किलोमेटर की नई रेल लाइन की सर्वे को सुकृती मिली है बस्तर के सर्व समावेशी विकास की गति को अब से अब कई गुना बढ़ने वाली है इसके सर्वे के लिए रेल मंत्राना ने 12 करोड 25 लाग रुपए की स्विक्रित किये हैं इससे बस्तर के सुदू रंचल की लोग अब उच्छ सिक्षा, रोजगार, बैतर स्वास्त और अपने उत्पादों की विक्री के लिए सीधे रेल मार्क से शेहर की ओड जूड सकेंगे वहीं कोरबा से अंबिगापूर्ता की 180 किलोमेटर की नई रेल लाइन की सर्वे को मिली स्विक्रिती में कोरबा और सरगुजा के लोगों को इसका ज्यादा लाब मिलेगा